हेलो एवरीवन, आज है ट्वेंटी नाइन्थ सितंबर और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं IDFC First Bank के बारे में। देखिए नाइन्टी फाइव रुपीज़ का शेयर है और पिछले कुछ दिनों से ये इसी रेंज के आसपास भटक रहा है। एक सौ दो रुपये पर पहुंचा था, उसके बाद देखा जाए तो सीधा करेक्शन बना और अभी नाइन्टी फाइव से नाइन्टी सेवन रुपीज़ के आसपास ये अटका हुआ है। बातचीत करेंगे एचडीएफसी सिक्योरिटीज़ ने यहाँ पर काफ़ी बड़ी कमेंट्री करी है उसके बारे में, साथ में हम ये भी डिस्कस करेंगे कि जिस रेंज के आसपास अटका है ये शेयर, वो रेंज अट्रैक्टिव है भी कि नहीं। देखिए वीडियो को शुरू करूँ उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो देखिए IDFC First Bank ninety five rupees का शेयर है। आज ना ही उतनी बड़ी तेज़ी है ना ही गिरावट है, लेकिन पिछले एक महीने में देखोगे तो क्या था, ये नब्बे रुपये से गया था सौ रुपये से भी ऊपर, एक्चुअली में एक सौ दो रुपये तक गया था ये। बाद में डिक्लाइन आया, नाइन्टी थ्री पे गया, वापस से अटेम्प्ट किया, नाइन्टी सेवन पे गया था ये, लेकिन कल हमें यहाँ पर बहुत बड़ी गिरावट देखने को मिली थी। कल नाइन्टी सेवन से नाइन्टी फोर पे गया था, तीन परसेंट का डिक्लाइन कल इसने दिखाया था, लेकिन आज अटेम्प्ट कर रहा है, कोशिश कर रहा है तेज़ी दिखाने की। आज बाजार में अच्छा मूड भी है, आज सेंसेक्स और निफ्टी बैंक अच्छे खासी तेज़ी दिखा रहे हैं, यहाँ पर भी एटलीस्ट गिरावट नहीं है। पिछले एक साल की अगर हम बात करेंगे तो नाइन्टी नाइन परसेंट का ग्रोथ है, मतलब पैसा डबल कर दिया है इसने। तेज़ी बनी थी, गिरावट आई, करेक्शन आया था यहाँ पर, लेकिन अगर आप पिछले छः महीने की बात करोगे तो भैया छः महीने में पैसा ऑलमोस्ट डबल किया है इसने। तो शानदार रफ्तार है, लेकिन अभी करेक्शन चल रहा है। देखो एक अगर आप ग्राफ ऑब्जर्व करोगे ना तो जब भी कोई बड़ी तेज़ी इसने दिखाई है, कुछ टाइम के लिए करेक्शन बना है, फिर अटेम्प्ट मारा है, फिर करेक्शन बना है, फिर अटेम्प्ट मारा है, यहाँ से करेक्शन एक्सपेक्टेड है। लेकिन लॉन्ग टर्म का आउटलुक अभी भी मुझे लगता है कि बेहतरीन हो सकता है। अभी भी इसमें पोटेंशियल है कि लॉन्ग टर्म में ये एक सौ बीस, एक सौ तीस रुपये तक जा सकता है। लेकिन हाँ, अभी नीचे आएगा, नब्बे रुपये का मुंह देखने के लिए नीचे ये ज़रूर आएगा, फिर धीरे धीरे करके तेज़ दिखाना शुरू करेगा। अगर बात करी जाए इस बैंक को लेकर तो भैया इनकी क्वालिटी देखो, आईडीएफसी लिमिटेड और IDFC First Bank, HDFC securities का यहाँ पर यह कहना है कि इनकी जो असेट्स क्वालिटी है वो इम्प्रूव हुई है, ठीक है, इम्प्रूव हुई है। Moderation in credit cost to drive further re rating, आगे और फर्दर री रेटिंग मतलब अच्छे पैमाने पर, ठीक है, री रेटिंग इसकी पॉसिबल है और अगर ऐसा होते तो बेहतरीन चीज़ होगी। हालांकि ये आईडीएफसी लिमिटेड को लेकर बोला गया है, लेकिन अगेन मैं कह दूं आईडीएफसी लिमिटेड और IDFC First Bank दोनों का मर्जर होने वाला है आने वाले टाइम पर, ठीक है। तो जाहिर सी बात है जो इसके लिए लागू पड़ेगा वो उसके लिए भी लागू हो जाएगा यहाँ पर आने वाले टाइम में। और देखो यार अच्छा बैंक है, ठीक है। पहले क्या था कि इसका परफॉर्मेंस अगर आप पहले देखोगे तो बहुत ही ख़राब था ये, लेकिन धीरे धीरे इम्प्रूवमेंट आने की वजह यह है कि देखो पहले जब कोई भी बैंक नया होता है ना तो कई तरीके के खर्चे होते हैं उनके, ठीक है, चाहे वो एटीएम सेटअप करने को लेकर हो, चाहे वो नई ब्रांच ओपन करने को लेकर हो, चाहे वो अपनी मार्केटिंग को लेकर हो। लेकिन अभी क्या है, अभी एक्चुअली में क्या था कि हम ये मान के चल रहे थे कि धीरे धीरे इनका ये कॉस्ट कम होगा, लेकिन अभी इन्होंने अपना मार्केटिंग जो बजट है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ा दिया है। अमिताभ बच्चन इनके ब्रांड एम्बेसडर है, आईपीएल में मुंबई इंडियंस के ऑफिशियल बैंकिंग पार्टनर है ये। इसके अलावा अभी भैया बीसीसीआई के साथ बड़ा कॉन्ट्रैक्ट किया है। अभी हाल फिलहाल में जो इंडिया ऑस्ट्रेलिया सीरीज़ हुई थी उसमें भी ये भैया पार्टनर थे यहाँ पर। तो ये होगा आने वाले तीन सालों का कॉन्ट्रैक्ट है इनका, तो और तकरीबन 400 करोड़ के आसपास कुछ तो अमाउंट है जिसमें ये डील हुई है यहाँ पर। तो कहीं ना कहीं एक बहुत बड़ा पैसा मार्केटिंग के ऊपर दोबारा से इन्होंने स्पेंड करा ज़रूर है, जिसके चलते मैं, मैं ये मान के चलूँ कि आने वाले एक दो क्वार्टर में इनके रेवेन्यू में शायद तेज़ी आ जाए, लेकिन इनके जो प्रॉफिट्स है शायद वहाँ पर आपको थोड़े से डिक्लाइन नज़र आ सकते हैं। लेकिन फिर भी लॉन्ग टर्म में मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि तेज़ी यहाँ पर डेफिनेट रहेगी। इसका जो मार्केट कैप है वो 63,000 करोड़ के आसपास का है। पी रेशो 23 का है, ना ही सस्ता कहूँगा ना ही महंगा कहूँगा, लेकिन अभी जिस तरीके के फॉर्मेशन नज़र आ रहे हैं यहाँ पर थोड़ा सा करेक्शन एक्सपेक्टेड है। और देखा जाए तो डिविडेंड हालांकि अभी भी ये पे नहीं कर रहा है, ठीक है, डिविडेंड पे नहीं कर रहा है ये, लेकिन नंबर्स भैया शानदार आ रहे हैं इनके। इनकम देखो आप, तेज़ी जो आई है एक ही साल के अंदर, जून 2022 वाला क्वार्टर 5,700 करोड़ के रेवेन्यू थे, जून 2023 में ये 8,200 करोड़ चले गए, मतलब बहुत बड़ा जंप आया रेवेन्यू में। प्रॉफिट वाइज भी देखोगे तो अच्छा जंप आया है, 400 करोड़ के आसपास का था, 700-800 करोड़ पे पहुंच चुके हैं। ये क्वार्टरली प्रॉफिट है ये, और आगे और बढ़ते नजर आ सकते हैं यहाँ पर। देखिए रेवेन्यू में तो मैं एक्सपेक्ट करके चल रहा हूँ कि तेज़ी डेफिनेटली आएगी। और देखो यार, ये वो बैंक है जिसने बहुत ही कम टाइम में अपने क्रेडिट कार्ड बिजनेस को बहुत ज़्यादा हद तक इम्प्रूव करा है और बढ़ाया है। आगे एक्सपेक्टेशन और ज़्यादा है इनकी कि अपने क्रेडिट कार्ड बिजनेस को और बढ़ाएंगे। इनकी जो और लोन बुक है वो बढ़ती नज़र आ रही है और जो डिपॉजिट्स है वो भी इनके बढ़ते नज़र आए हैं, और इनकी जो असेट्स क्वालिटी है वहाँ पर भी अच्छे खासे इंप्रूवमेंट नज़र आए हैं, जो कि इस बैंक के लिए लॉन्ग टर्म के लिहाज से अच्छी ही बात है। जहाँ तक बात करेंगे शेयर होल्डिंग की, तो प्रमोटर के पास 39.93% की होल्डिंग है, एक भी शेयर गिरवी नहीं है। पब्लिक के पास 27.55% की होल्डिंग है। एफ आई एस यहाँ पर 20.85% की होल्डिंग लेकर बैठे है, मतलब है काफ़ी बड़ी क्वांटिटी में कहूँ मैं कहूँ कि एफ आई एस के पास है। डी एल्स भी यहाँ पर 11.67% है, जिनमें से म्यूचुअल फंड 2.78% है और 4.11 इंश्योरेंस के पास है। अदर डी एल्स 4.78% की क्वांटिटी लेकर बैठे हैं। देखिए ओवरऑल बैंक खराब नहीं है, लेकिन अभी जो ब्रांडिंग के ऊपर खर्चे चल रहे हैं ना इनके, कहीं ना कहीं वो थोड़े से नेगेटिव फैक्टर है इनके लिए। लेकिन फिर भी मैं मानता हूँ कि ये शुरुआती निवेश है ना, और जैसे जैसे लोगों का भरोसा और ज़्यादा यहाँ पर बिल्ट होता जाएगा, लोग और ज़्यादा बड़े पैमाने पर डिपॉजिट्स यहाँ पर करना पसंद करेंगे, जिसके चलते बैंक की जो ऑर्डर बुक है वो धीरे धीरे बढ़ती जा सकती है।
और नज़र रख सकते हैं इसके ऊपर। और जिस तरीके से कहते हैं कि नियो बैंकिंग आने वाले टाइम में फ्यूचर है, जो कि कई सारी बैंक अभी कर भी रही है, उनमें से एक ये भी है। और डेफिनेटली ख़राब बैंक नहीं है, अच्छा बैंक है ये। और अभी शॉर्ट टर्म में जो बहुत ही कम टाइम में जो बहुत बड़ी जो तेज़ी इसने दिखा दी है, मैं ये मान के चल रहा हूँ कि थोड़ा सा करेक्शन देखो यार एक्सपेक्टेड है, ठीक है। लगातार ये भागा है, ये पचास रुपये से लगातार सौ रुपये पर भागा है ये, तो करेक्शन एक्सपेक्टेड है। और यहाँ से अगर ये अस्सी से नब्बे रुपये की रेंज में आता है तो वहाँ से बाय ऑन डिप्स की शुरुआत हो सकती है। अगेन मैं यहाँ पर वर्ड यूज़ कर रहा हूँ बाय ऑन डिप्स, मतलब कि किसी एक लेवल पे बहुत सारे क्वांटिटी मत खरीद के बैठ जाइएगा। अस्सी से नब्बे के बीच में जाए, थोड़ी सी क्वांटिटी ऐड करो, उसके बाद हर पंद्रह परसेंट के डिक्लाइन पर धीरे धीरे ऐड करने के मौके जो है वो यहाँ पर ढूंढने चाहिए। और आने वाले टाइम में मैं उम्मीद कर रहा हूँ कि इनकी जो रेवेन्यू है उसमें आपको एक बहुत बड़ा जंप देखने को मिलेगा, क्योंकि ऑलरेडी कम इसने बहुत ज़्यादा पैसा बहाया है पानी की तरफ, मतलब पानी की तरफ पैसा इन्होंने बहाया है अपनी मार्केटिंग को लेकर, अपनी ब्रांडिंग को लेकर, जो कि इनको पेड ऑफ करना चाहिए आने वाले टाइम में। तो वीडियो को यहीं पे एंड करूँ उससे पहले एनालिसिस के लिए जिस पोर्टल का मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ Trade Brains, अगर आप भी इसको यूज़ करना चाहते हैं तो लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और अगर आप मेरा Coupon Code HSA20 का इस्तेमाल करोगे तो आपको ट्वेंटी परसेंट का डिस्काउंट अभी मिल जाएगा। कई सारे बेहतरीन फीचर्स हैं यहाँ पर, जिनमें से एक है कि स्टॉक रिसर्च रिपोर्ट, मतलब कई सारे जो ब्रोकरेज हाउसेज होते हैं वो अपनी कमेंट्री देते हैं, अपनी बाय रिकमेंडेशन देते हैं किसी पर्टिकुलर स्टॉक्स को लेकर। जैसे कि आईसीआईसीआई डायरेक्ट ने रिकमेंड किया है एनटीपीसी को खरीदारी के लिए, जो कि सत्ताईस तारीख को उन्होंने रिकमेंड किया था, और आज एनटीपीसी में चार परसेंट की तेज़ी भी आई है, तीन सौ रुपये का टारगेट दिया है और अभी भी इक्कीस परसेंट की पोटेंशियल अपसाइड्स वो यहाँ पर देख रहे हैं। अब क्यों उन्होंने ऐसा किया तो उसकी पूरी रिपोर्ट्स भी आपको यहाँ पर मिल जाएगी, ठीक है। और जहाँ तक एमसीएक्स की बात करें तो HDFC सिक्योरिटीज़ की यहाँ पर बाइंग रिकमेंडेशन है। आज एक्चुअली में मॉर्निंग में आठ परसेंट डाउन था, अभी दो ढाई परसेंट का डिक्लाइन ज़रूर है यहाँ पर। तो क्यों वो रिकमेंड कर रहे हैं उसकी भी पूरी रिपोर्ट्स आपको यहाँ पर मिल जाएगी। कई सारे स्टॉक्स हैं, कई सारे लोगों की तरफ से रिकमेंडेशन है, चाहे वो मोतीलाल ओसवाल हो, चाहे वो HDFC सिक्योरिटीज़ हो, चाहे वो ICICI डायरेक्ट हो, सब कुछ आपको यहाँ पर मिल जाएगा। तो देर किस बात की है, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, Coupon Code का फ़ायदा उठाना भूलिएगा नहीं। वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा, पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल अगर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और IDFC First Bank के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिख के बता सकते हैं। Thank you.